आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, हमें इस क्वेश्चन में बोल रखा है कि रेंज क्या होगा इस फंक्शन यानी f(x का। F(x हमें दे रखा है x square plus three x minus five, ठीक है। और जो डोमेन इन्होंने दे रखा है वो क्या दे रखा है, जीरो से इन्फिनिटी। तो इसके लिए हमें पूछ रखा है कि बताओ इसका रेंज क्या होगा फंक्शन का, ये बताओ। तो सबसे पहले देखो इस कंप्लीट का अपन सबसे पहले ग्राफ ड्रॉ करते हैं। तो y इक्वल टू हमें क्या है, x square plus three x minus five दे रखा है। तो अगर मैं इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाना चाहूँ x में तो क्या हो जाएगा, x square plus three by two into two x ऐसा कुछ लिखा हुआ है, और यहाँ पे प्लस कर देता हूँ थ्री बाई टू का होल स्क्वायर और माइनस भी कर देता हूँ थ्री बाई टू का होल स्क्वायर और माइनस फाइव पहले से था ही। तो देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक परफेक्ट स्क्वायर बन गया y में, आ, x में सॉरी। तो ये क्या हो जाएगा, x plus three by two का होल स्क्वायर, ठीक है, और माइनस में लिखा हुआ है नाइन बाई फोर और माइनस फाइव। तो यहाँ से वैल्यू क्या आ गई y की, y प्लस ये देखो ये twenty minus nine, minus twenty और माइनस नाइन यानी माइनस ट्वेंटी नाइन, ये लिखा हुआ है minus twenty nine upon four और इधर आ गया तो प्लस में आ गया, is equal to x plus three by two का होल स्क्वायर। तो ये अब यहाँ पे अगर मेरे को किसी भी पाराबोला, स्टैंडर्ड पाराबोला का क्वेश्चन पता हो तो वो क्या होता है, x square equal to four a y type में, ठीक है। अब देखो इन्होंने यहाँ पे जो वर्टेक्स अगर अपन इस पाराबोला का बात करें तो वो हो जाता है जीरो कॉमा जीरो, ठीक है। और अगर इन्होंने ऐसा कुछ दे रखा है यानी कि y को कुछ से शिफ्ट किया और x को भी कुछ से शिफ्ट किया है, इन्होंने स्टैंडर्ड फॉर्म में ऐसा कुछ दे रखा है कि x माइनस ऑफ, अगर मैं यहाँ पे एक शिफ्ट कर दूं इसको तो x माइनस h से शिफ्ट किया x एक्सिस को, तो ये x माइनस h का square is equal to four a y minus k का होल स्क्वायर, यानी कि वर्टेक्स को मैंने x और y एक्सिस में शिफ्ट कर दिया, ठीक है, h और k यूनिट से। तो इसका वर्टेक्स हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे सिंपली h कॉमा k, ठीक है, यानी कि s, s x minus h को जीरो करूंगा और y माइनस के को जीरो करूंगा, तो उस समय x की जो वैल्यू होगी और k, y की जो वैल्यू होगी वही हमारी वर्टेक्स हो जाती है। तो सिमिलरली यहाँ पे अपन कंपेयर करें तो देखो ये x minus of minus three by two लिखा हुआ है, ये देखो प्लस में बीच में ऐसे कैसे आया है, यहाँ पे प्लस में बीच में तभी आएगा जब ये अपन इसको माइनस एच लिखे होते, तभी ये माइनस माइनस मल्टीप्लाई होके प्लस आया होता। तो ये minus three, three by two लिखा हुआ है। सिमिलरली यहाँ पे अपन देखें तो ये हमारा क्या लिखा हुआ है, y minus of minus twenty nine by four. तो हमारा वर्टेक्स इसका क्या हो जाएगा, वर्टेक्स अपन जो यहाँ पे h और k होता है यानी कि माइनस थ्री बाई टू और minus twenty nine by four हो जाएगा। मेरा एक पाराबोला है जिसका सेंटर या वर्टेक्स बोलो, वर्टेक्स बोलो, तो वर्टेक्स हमारा क्या है, minus three by two comma minus twenty nine by four, इसका वर्टेक्स हो गया, ठीक है। तो ये पाराबोला अपन कैसे ड्रॉ करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे देखो ये हमारा पाराबोला रहा, ठीक है।
और ऐसा कुछ फॉर्मेट में दे रखा है इन्होंने कि अगर मैं इसको कैपिटल एक्स बोल दूँ तो कैपिटल एक्स का square equal to four a capital Y के टाइप में दे रखा है, इसको अगर मैं कैपिटल वाई बोलता तो ठीक है। तो इसका जो हमारा ग्राफ बनता है वो कैसे बनता है, पॉजिटिव वाई एक्सिस की तरफ ओपन होता है इसका माउथ, और जो इसका यहाँ पे वर्टेक्स दे रखा है minus three by two, x में मान लो माइनस थ्री बाई टू यहाँ पे है, और जो minus twenty nine by four है वो कुछ यहाँ पे मान लो। तो ये हमारा है वर्टेक्स। अब ये पॉजिटिव वाई एक्सिस में हमारा ओपन होगा तो हमारा ग्राफ कुछ इस टाइप में, तो देखो सॉरी यहाँ पे हमने मिस्टेक किया था, तो ये हो जाएगा minus three by two, x की value minus three by two मान लो यहाँ पे है, और minus twenty nine by four मान लो यहाँ पे है, तो ये कुछ इस पॉइंट पे यहाँ पे वर्टेक्स आ जाएगा। तो अगर मैं इसका पैराबोला ड्रॉ करूँ तो ये पैराबोला कुछ इस टाइप में दिखने वाला, तो ये हमारा ग्राफ पैराबोला का कुछ इस टाइप में बनेगा। ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस है, ये पॉजिटिव वाई एक्सिस है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमें जो पूछा गया था वो x जब जीरो से इन्फिनिटी हो तब रेंज पूछा गया था, ठीक है। तो x जीरो से इन्फिनिटी यानी कि पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ, तो हमारा जो फेवरेबल ग्राफ जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ये वाला। ये देखो मैं यहाँ पे कलर कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये ग्राफ हमारा यहाँ से लेके इधर जो हमारा ग्राफ बन रहा है वो हमारा फेवरेबल हो जाएगा। तो इसका अगर रेंज मैं बताऊँ तो ये कहाँ पे कट कर रहा है, ये हमारा जो वाई एक्सिस को कट कर रहा है उसके लिए एक्स का वैल्यू जीरो पुट कर दो इसमें, तो जीरो पुट किया तो यहाँ पे वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, अगर मैं at x equal to zero जो वाई आ जाएगा इसमें पुट करने के बाद वो क्या आ जाएगा माइनस फाइव, तो ये माइनस फाइव पे कट कर रहा है, यानी इसकी coordinate zero comma minus five. तो जो हमारा रेंज हो जाएगा वो मिनिमम माइनस फाइव है, तो माइनस फाइव से कहाँ तक, इन्फिनिटी तक, ये हमारा रेंज हो जाएगा। तो आंसर कौन सा सही हो गया, माइनस फाइव से इन्फिनिटी, ऑप्शन नंबर थ्री। ये देखो ये रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग ऑप्शन है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।